नमस्कार, स्वागत है आप सभी का astro tak में। मैं हूं आपके साथ Bhawna sharma. Astro Tak आपके लिए खास सीरीज लेकर के आया है। जी हाँ, आज हम आपकी राशियों के बारे में नहीं जानेंगे, बल्कि बात होगी आज आपके प्लैनेट्स की। अलग अलग प्लैनेट्स की बात होगी इस सीरीज़ में और बात होगी कि किस तरह से आप अपने ग्रहों को यानी कि अपने प्लैनेट्स को स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं नेचुरल वेज में। क्योंकि आपने कई जगह कई लोगों को कहते हुए सुना होगा कि आपका ये ग्रह खराब है या अगर आपकी kundli में ये प्लैनेट जो है वो कमज़ोर है, वीक है, तो आपको ये वाला रत्न धारण कर लेना चाहिए। लेकिन कई बार क्या होता है कि आप रत्न धारण कर भी लेते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आपके जीवन में कोई चेंज नहीं आता, किसी तरह का कोई बदलाव नहीं आता, आपकी ज़िंदगी वैसे की वैसे ही रहती है। या कई बार कुछ रत्न जो होते हैं वो आपके ऊपर उल्टा असर करने लग जाते हैं। इसके पीछे क्या रीज़न होता है और अब बात करेंगे कि नेचुरल अपने बिहेवियर में चेंज करके आप किस तरह से अपने प्लैनेट्स को मजबूत कर सकते हैं, उसको स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। इसी के बारे में हम चर्चा करेंगे आज। और शुरुआत करेंगे सबसे पहले सन यानी कि सूर्य देव जो हैं, जिसे कहा जाता है हमारी आत्मा का कारक। सूर्य जो है प्रत्यक्ष देवता हैं और देखा जाए तो आपकी kundli में सबसे महत्वपूर्ण ग्रह जो माना जाता है वो सूर्य ही होता है। अगर हम बात करें यहाँ पर कि अगर आपकी kundli में सूर्य कमज़ोर है या अगर सूर्य के ऊपर राहु या केतु की दृष्टि पड़ती है तो आप जान लीजिए कि आपके जीवन में मान सम्मान आपको नहीं मिलेगा या आप अपनी बातों को सही तरीके से कह नहीं पाएंगे, आप एक्सप्रेसिव नहीं होंगे। बहुत ज़्यादा टैलेंट होने के बावजूद भी लोग आपकी कदर नहीं करेंगे। कई सारी प्रॉब्लम्स जो हैं आपके प्लैनेट्स के वीक होने की वजह से आपके जीवन में आती हैं। हम खास तौर पे आज बात कर रहे हैं सूर्य को कैसे मजबूत बनाया जा सकता है, अपने बिहेवियर में चेंज करके किस तरह से आप अपनी ज़िंदगी में बेटरमेंट लेकर के आ सकते हैं। क्योंकि देखिए ज़रूरी है, अब सूर्य अगर kundli में कमज़ोर है तो आपसे कहा जाता है आप माणिक यानी कि रूबी रत्न धारण कर लीजिए। और कई बार क्या होता है कि रूबी आप धारण कर भी लेते हैं लेकिन उसके बावजूद भी ऐसा कुछ बदलाव आपको दिखता नहीं है। लेकिन ज़रूरी है ये समझना कि जिस ग्रह का जो रोल है आपकी लाइफ में, अगर आप उससे जुड़ी हुई चीज़ों को नहीं समझ रहे हैं तब आपके जीवन में किसी भी तरह का बदलाव नहीं आएगा। सूर्य जैसे मैंने कहा आपकी आत्मा का कारक माना जाता है, सूर्य मान सम्मान का कारक माना जाता है। सूर्य अगर kundli में अच्छा है तो इंसान किसी न किसी उच्च पद पे रहेगा, सरकारी नौकरी उसे मिल सकती है। तो ये कई सारी चीज़ें हैं, कई सारी क्वालिटीज़ हैं जो कि सूर्य एक लीडरशिप क्वालिटी शो करता है। ऐसा इंसान जिसकी kundli में सूर्य अच्छा है वो हमेशा चीज़ों को लीड करना पसंद करेगा, हर चीज़ में एक तरह से एक हेड ऑफ उस पर रहेगा। तो कहीं ना कहीं पे आप देखेंगे कि kundli में अगर सूर्य अच्छा नहीं होता है, ऐसे लोग अपनी बातों को स्पष्टता से नहीं कह पाते, ऐसे लोगों को हर जगह मान सम्मान में कमी मिलती है, ऐसे लोग सरकारी पद को हासिल नहीं कर पाते, कई सारी और दिक्कतें भी उनके जीवन में आती हैं। और ऐसे लोगों के जीवन में ख़ासतौर पे उनके जो नेल्स होते हैं वो देखेंगे ख़राब होते हैं। तो आप सबसे पहली चीज़ तो ये जान लीजिए कि अगर आपका सूर्य कमज़ोर है तो आपको अपने पिता के साथ अपना संबंध बहुत अच्छा रखना चाहिए। आपको हमेशा ये ध्यान रखना चाहिए कि अपने फादर को कभी भी आप डिसरिस्पेक्ट नहीं करें, क्योंकि सूर्य पिता का कारक भी माना जाता है। अगर मान लीजिए आपकी kundli में 10th house का सूर्य खराब है तो आपके फादर के साथ आपका रिलेशनशिप अच्छा हो ही नहीं सकता। इसीलिए आपके लिए हमेशा ये एक बहुत ज़रूरी हो जाता है कि अगर आप चाहते हैं, क्योंकि अगर 10th house का सूर्य खराब है तो पिता के साथ रिलेशनशिप अच्छा होगा भी नहीं और साथ ही में आपके जीवन में भी मान सम्मान में हमेशा कमी आती रहेगी, आपको भी रिलेशनशिप्स को हैंडल करने में हमेशा कमी आती रहेगी। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि हम साथ साथ उनको अपने बिहेवियर से चेंज कर सकते हैं, अपने बिहेवियर पैटर्न से चेंज कर सकते हैं। अब जैसे मैंने कहा कि आपको हमेशा अपने फादर को रिस्पेक्ट करना चाहिए। अगर आपकी kundli में सूर्य खराब है, उनको टाइम टू टाइम आप कुछ ना कुछ गिफ्ट्स ज़रूर दिया कीजिए। इसके अलावा kundli में सूर्य का ख़राब होना कई और सारी परेशानियों को भी दर्शाता है, तो इसीलिए आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि आप लोग अपने आप को कभी भी अंडर एस्टिमेट नहीं करें, अपनी कमियों को कभी भी किसी के सामने नहीं कहें। हमेशा अपने राइट हैंड या फिर जिन लोगों का वर्किंग हैंड जो भी हो, मान लीजिए अगर आप लोग लेफ्टी हैं तो अपने लेफ्ट हैंड में, और अगर आप राइटी हैं तो अपने राइट हैंड में लाल रंग का कलावा, जिसे रक्षा सूत्र कहा जाता है, जिसका जो मूलतः जो तीन तरह के धागों से बनता है, लेकिन मेनली उसमें जो कलर्स दिखते हैं वो आपको लाल और पीला रंग दिखता है। आपको अपने जो वर्किंग हैंड है उस पर 6 बार लपेट करके बांधना है और बांधते समय आपको ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप करना है। आप देखेंगे ऐसा करने से जिन लोगों का कॉन्फिडेंस में कमी है, जो खुद से डिसीजंस नहीं ले पाते हैं, चीज़ों को लीड नहीं कर पाते हैं, ऐसी इस तरह की समस्याएं खत्म होती हैं, आपका कॉन्फिडेंस मजबूत होता है। इसके अलावा kundli में सूर्य का खराब होना कई बार आपकी बातों को या अपनी बातों को आप अपने अंदर तक ही रखते हैं, अपनी बातों को सामने वाले से कह ही नहीं पाते। इस तरह की प्रॉब्लम्स भी अगर आपको आती हैं या फिर रिलेशनशिप पार्ट में बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती हैं, क्योंकि सप्तम का जो सूर्य हो जाता है वो आपके दाम्पत्य जीवन में भी कई बार मिसअंडरस्टैंडिंग्स को क्रिएट करता है। तो अगर आप जान लीजिए इस चीज़ को कि अगर आपके दाम्पत्य जीवन में दिक्कतें आती हैं या फिर किसी और कारणवश आपकी जो खासतौर पे रिलेशनशिप पार्ट है वो बहुत ज़्यादा उसमें अप्स एंड डाउन्स आपको देखने के लिए मिलते हैं, तो आपको ध्यान रखना चाहिए कि आप सूर्य देव की उपासना सुबह के समय में आपको करनी चाहिए। आप एक हैबिट में ये चीज़ डाल लीजिए कि सुबह उठ करके तांबे के लोटे से आपको सूर्य को जल देना है। ऐसे लोगों का अच्छा रहता है कि अगर वो अपनी हाइट से थोड़ा सा हाथ ऊपर करके सूर्य को जल देते हैं, साथ ही में जो जल होता है उसको ध्यान रखना चाहिए कि वो नीचे पैरों से आपके टच ना हो। साथ ही में सूर्य को जल देने के बाद ऐसे लोगों को सूर्य नमस्कार, क्योंकि हर एक ग्रह का अगर आप उसको स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो उसका कनेक्शन योग से भी कहीं ना कहीं पे होता है। सूर्य नमस्कार को अगर आप परफॉर्म करते हैं, ऐसा करने से भी आपका सूर्य kundli में बैठा हुआ मजबूत होता है। इसके अलावा आपको रात के समय मस्टर्ड ऑयल अपने पैरों के तलवों में लगाना चाहिए, इससे भी सूर्य मजबूत होता है और आपका कॉन्फिडेंस बेहतर होता है। ऐसे लोगों के लिए जिन लोगों को ब्लड प्रेशर की दिक्कत बहुत ज़्यादा रहती है, सूर्य के कमज़ोर होने की वजह से हेल्थ इश्यूज़ बहुत ज़्यादा रहते हैं, इस तरह की दिक्कतें भी खत्म होती हैं। ऐसे लोगों को बादाम का सेवन रोज़ करना चाहिए। आलमंड्स आपको रोज़ सुबह के समय कम से कम खाने चाहिए, इससे भी आप देखेंगे आपका सूर्य मजबूत होगा। इसके अलावा जैसे मैंने कहा कि सूर्य कमज़ोर होने की वजह से कई बार ऐसे लोगों का एनर्जी लॉस बहुत जल्दी होता है। एनर्जी लॉस एज इन कि अपनी बातों को कहने के चक्कर में कई बार लोग सोचते रहते हैं, सोचते रहते हैं और इमोशनली बहुत ज़्यादा टूट जाते हैं। और ऐसे लोगों के लिए अच्छा रहता है क्योंकि सूर्य की जो फिंगर मानी जाती है वो अनामिका उंगली होती है, जैसे ये वाली फिंगर कहा जाता है, the third finger. तो अनामिका उंगली से आपको लाल चंदन का तिलक अपने माथे पर, अपनी आईब्रोज के बीचों बीच, जहाँ पर आप बिंदी लगाते हैं, जहाँ पर आप तिलक लगाते हैं, जहाँ से जो कि आपका एनर्जी सेंटर माना जाता है ख़ास तौर पे आपके आज्ञा चक्र के लिए, और जैसे थर्ड आई चक्र भी कहा जाता है। ऐसा करने से आप एनर्जी लॉस से बचते हैं, ऐसा करने से आप अपनी एनर्जीज को प्रिजर्व फॉर्म में रख सकते हैं। साथ ही में क्योंकि सूर्य का रंग जब आप देखेंगे तो उसका रंग जो होता है वो ऑरेंजिश और रेड कलर का कलर जो है वो कोरिलेट करता है सूर्य के साथ। तो आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि आप अपने घर में जब भी लौट करके आएँ तो लाल रंग के फल या लाल रंग के फ्लावर्स ज़रूर लेकर के आएँ और उसे अपने घर की ईस्ट डायरेक्शन में रख दीजिए। ऐसा करने से भी आप देखेंगे आपका सूर्य जो है वो मजबूत होगा। इसके अलावा जो ऑरा होता है हमारा वो बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। हर चीज़ की अपनी अलग एनर्जी होती है, आपका खुद का एक ऑरा है, साथ ही में आपके आसपास की चीज़ें भी एक तरह का ऑरा, एक तरह की एनर्जी रिलीज़ करती हैं। kundli में सूर्य अगर कमज़ोर है तो ऐसे लोगों के साथ हमेशा ये दिक्कत आती है कि वो लोग जैसे मैंने कहा कि बातों को स्पष्टता से नहीं कह पाते, साथ ही साथ में ऐसे लोग खुद को भी, अपने लिए भी हमेशा नेगेटिव फील करने लग जाते हैं, हमेशा अपने आप को डीमोरलाइज करने लग जाते हैं, क्योंकि एक चीज़ को लीड ना कर पाने की जो वो एक कमी होती है वो उनको हमेशा डाउनफॉल में लेकर के जाती है। तो ऐसे लोगों के लिए ज़रूरी होता है कि आपके घर के आसपास या फिर आपके घर के अंदर जितनी भी ऐसी चीज़ें हैं, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स जो कि ख़राब पड़े हैं, कोई ऐसा सामान है जो कि आपके इस्तेमाल में नहीं आ रहा है, इलेक्ट्रॉनिक आइटम है, तो उसको आपको तुरंत डिक्लटर कर देना चाहिए, उसको तुरंत आपको अपने आसपास से हटा देना चाहिए, क्योंकि ऐसी चीज़ें एक तरह का वास्तु दोष बनाती है और साथ ही में आपकी kundli में बैठे हुए सूर्य को भी कमज़ोर करती हैं। इसके अलावा जैसे मैंने कहा लाल रंग की चीज़ों का इस्तेमाल, क्योंकि कलर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है अपने आप के लिए। देखा होगा कि हम आपसे कहते हैं कि आपका सूर्य अगर कमज़ोर है तो आपको माणिक यानी कि रूबी रत्न धारण कर लेना चाहिए। और रूबी देखिए करता ये है कि आपकी बॉडी से जब वो टच होता है और सन का रिफ्लेक्शन जब उसे होकर के जाता है तो सिर्फ आपकी बॉडी के अंदर उस कलर की कमी को पूरा करता है। अब मान लीजिए आपने रूबी यानी कि माणिक जो है वो धारण तो कर रखा है, लेकिन और सारी चीज़ें आपका बिहेवियर वैसा ही है, अपने फादर को हमेशा डिसरिस्पेक्ट करते हैं, अपने आप को हमेशा डिमोरलाइज करते हैं, तो आपके जीवन में आप तरक्की हासिल नहीं कर सकते हैं। तो ज़रूरी है कि आप चाहे रत्न पहने या आप ना पहने, आप रेड कलर का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें। जैसे मैंने कहा तिलक आप ज़रूर लगाएं लाल चंदन से। इसके अलावा रेड कलर के फ्रूट्स का आप इंटेक करते हैं, अगर रस वाले फल लाइक आप पोमेग्रेनेट यानी कि अनार का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, अनार आप का इंटेक कर सकते हैं। इस तरह के रेड कलर के फ्रूट्स का अगर आप इंटेक करते हैं तो भी आपका सूर्य जो है वो मजबूत होता है। तो चलिए इसी के साथ ये सारी टिप्स जो हैं ये I hope कि आप सबके लिए यूज़फुल रहेंगी और हम एक और नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। तो चलिए इसी के साथ ये सारी टिप्स जो हैं I hope आपके लिए यूज़फुल रहेंगी। फ़िलहाल वक्त हो चला है आप सभी से विदा लेने का। अगले वीडियो में एक और प्लैनेट्स के बारे में बात होगी कि कैसे इसी तरह के अपने नेचुरल तरीक़ों से आप अपने प्लैनेट्स को मजबूत कर सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, जुड़े रहिए आप लोग astro tak के साथ।